हेलो फ्रेंड्स, सुभी की टिप्स में आप सभी का स्वागत है कैसे हैं आप सभी, I hope आप सब अच्छे होंगे आशा करती हूँ, आज मैं बनाने जारी हूँ बिस्किट से बहुत ही बहतरिन मिठाई मैंने आप पे तीन पैकेट पारलेजी बिस्किट लिया है आप चाहे तो कोई भी बिस्किट यूज कर सकते हैं बस वो बिस्किट क्रीम वाली नहीं होनी चाहिए मैंने तीनों पैकेट को खोल के बिस्किट को प्लेट में निकाल लिया है देखिए तो सारे बिस्किट को मैंने प्लेट में निकाल लिया है कढ़ाई आप जाये तो कोई सा भी बरतन ले सकते हैं अब इसमें मैंने डाला गी तीन चम्मच गी डाला है घी को मेल्ट होने देंगे अच्छे से और घी को गरम होने देंगे बहुत ज्यादा ब्राउन नहीं करना है और बिस्कित अगर टूड भी जाती तो कोई बात नहीं तुटी हुई बिस्कित को भी हमें फ्राई करना है सभी को हम चम्मच से अलटते पलटते हुए तल लेंगे फ्राई कर लेंगे हलका लाइट ब्राउन करना है बहुत जादा डार्क नहीं करना है और एक दो बहुत ज़्यादा रार खो भी जा रहा है तो कोई बात नहीं देखिए तो इस तरह से हमें बिस्किट को ब्राउन करते हुए मिठाई बनाएंगे बहुत ही टेस्टी लगती है मिठाई आप घर में जरूर एक बार ट्राइ करके बनाईएगा बहुत ही स्वादिष्ट लगती है बहुत ही जल्दी बनती है ज्यादा टाइम भी नहीं लगता इस मिठाई को बनाने में और यकिन मानिए जैसे आप मार्केट से लेके आते हैं उसी टाइप की मिठाई लगती, मार्केट से तो हम बहुत सारी मिठाई खरीत के खाते हैं, क्यों आज घर में ही बनाया जाए, बिस्किट की मिठाई, पहली बार सुन रहे हैं ना, बिस्किट की मिठाई, बिस्किट का केक तो बहुत उने बनाया है, पर आज हम बनाने जा रह पर जब हम प्लेट में रखके ठंडा होने देंगे 5 मिनट बार तो बिस्कीट वैसी मस्त कुरकुरी हो जाएगी और क्रंची हो जाएगी बहुत ही टेस्टी लगता है अब इसी तरह में सारे बिस्कीट को तल लेती हूँ हम तलते हुए सारे बिस्कीट को तल के निकाल लेंग कद debating तो चलिए हम प्लेट में निकाल लेते हैं विसुआ को और ये बहुती अच्छी वन ने वालीम हमें हमारी ही मस्त ब्राउन हो चुक विसुआ है झाल की है फंडी हो चुकी है पांच मिनटले फंडा होने जरूर रखिए गा और ये बहुती क्रंची हो आपको दिखाऊंगे देखी बहुत ही आसानी से टुटते जारी है हमें इसे तोड़ के ही बनाना है और बहुत ही टेस्टी लगता है यह तो एक बार जरूर बनाईएगा बिस्कीट के मिठाई चलिए सारी बिस्कीट को हम तोड़ लेते हैं दो तिन तिन टुकड़ों में तो हमें बाद में घीरी डालने की जरूरत ना पड़े देखिए बिस्कीट बहुत ही अच्छी क्रंची हो गई है आपको सुनाई दे रहा होगा कि बिस्कीट बहुत ही जादा कुर्मुरी हो गई है अब हम इसे जार में डालके ग्राइंड कर लेते हैं पीस लेते हैं इसका इसी तरह सारी बिस्कीट के पॉडर फ्रेम में बना लेना है मिक्सी में पीस के सभी को निकाल लेते हैं अब अब मैं लूँगी एक बाउल छोटा चोटा सा बाउल लूँगी उसमें मैं डालूँगी दूद पॉडर देखिए एक बाउल लिया है मैंने अब मैं इसमें डा करना है उसका एक बैटर तयार करने ना है थोड़ा सा थीक बहुत ज्यादा पतला नहीं करना है इस तरह से हम दुद्ध पॉडर का घोल बना लेंगे देखिए बहुत यच्छा पेस्ट आ गया और चाह उसको फेटते जाएंगे ताकि जो बबल्स निकल रहे वो निकलना चाह अब इसे गैस को हाई फ्लेम में करके चम्मच चलाते हुए मैं इसे पकाऊंगी कुछ मिंटों में हमारी चाशनी बनकर तयार हो जाएगी और चम्मच को चलाते जाना है नहीं तो ये सारा चाशनी बरतन में चिपक जाता है और हमारी चाशनी हो जाती है खराब तो इसे चम मज नहीं चलाएंगे तो चाशनी चिपक जाएगी और बिगड जाएगी खराब हो जाएगी जिससे की डिश बिकार हो जाएगी इसलिए हमें चम्मच चलाती जाना है देखिए एकतार वाली चाशनी बन कर तयार है हाथ से आप देख रहे हैं चाशनी बन चुकी है हमारी ये केकतार आ रहा है इसका मतलब चाशनी तयार है अब हम इसमें डालेंगे जो मैंने दूद पॉर्डर घोल के रखा था दूद में उसे डाल देना है उसे डाल के भी हमें चम्मच चलाना है मिठाई में दूद पॉर्डर डालना इसलिए जरूरी होता है क्योंकि हम बिस्किट की मिठाई बना रहे हैं दूद पॉर्डर डालेंगे तो थोड़ा सा सैट होगा विस्किट में इसलिए हम दूद पॉर्डर का इस्तमाल कर रहे हैं अब देखिए बहुत ही ज़्यादा लिक्विट फॉर्म में हो गया है इसे चम्मच चलाते हुए इसे ठीक करना है देखिए हलका गाढ़ा होते आग चुका है मैंने इसमें डाला है दो तीन इलाइची के बीज ताकि ये इसका फ्लेवर इलाइची जैसा फ्लेवर आजाए और अब डाल दिया जो बिस्किट हमने निकाला था पीस के देखिए वो हलका सा घी की वज़ा से मॉइस्चर हो गय हम इसमें डाल के इसे पकाएंगे तो ये बहुत ही अच्छा बनेगा इसे डाल के अच्छे से मिक्स करते हुए जाना है ताकि चाशनी और दूद पॉडर बिस्किट के पेस्ट में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और एक मिठाई बनाने का टेक्चर तैयार हो जाए चमत च पर टेंशन की बात नहीं है घी उसमें अब्जॉब हो जाएगी सभी मिक्स हो जाएंगे और हमारा मिठाई बनाने का टेक्चर भी तैयार हो जाएगा करीब इसे चार से पांच मिनट तक लो फ्लेम में हमें मिक्स करना है तो ये तैयार हो गया है अब मैंने लिया है केक टी में भी इस्टिल जर्मन का टीन जैसा ले सकते हैं जिसमें मिठाई तैयार की जाएँ और हमें गरम गरम ही डालना है थंडा होगा तो मिठाई अच्छे से बने गी नहीं इसलिए हमने गरम गरम ही डालना है और तन में हमने ले लिया बटर पेपर या फिर आप पॉलिथhone का भी इस्तमाल कर सकते हैं आपको जैसा ठीक लगे अब इसे चम्मच से पूरा अच्छी तरह से फैला लेंगे आपको जितना मोटा मिठा या फिर पतला बनाना उस इसाब से आप फैलाते हुए इसे सेट करते जाएंगे दबाते हुए ताकि अच्छी तरह से सेट हो जाए जम कहीं गैप ना रहे नहीं तो मिठाई तूट सकती है बनेगी नहीं फिर अच्छे से चम्मच से प्रेस करते हुए हम सभी को अच्छे से जमा लेते हैं चारो तरप और देखिए घी भी हलका सा उपर आते जा रहा है और बहुत अच्छी लगती टेस्टी लगती हमने खाया स जला दिखए इस तरह से कर लेंगे और इसे सैट करने के लिए अगर आपको तूरं चाहिए कार्ड मिठाई खाना है तो आप इसे पांच मिनुट फ्रीज में रख सकते हैं या फिर आप इसे 15 से 20 मिनुट बाहर भी रख सकतें सेट होने के लिए देखिए मैंने 5 मिनुट फ कट करते जाएंगे ताकि मिठाई अच्छे से निकल जाए अब एक प्लेट लेते हैं प्लेट से जैसे हम केक निकालते न उस कर दी हूँ यह बहुत ही सुन्दर दिख रही है अब चलिए इसे कट कर लेते हैं आपको जिस भी शेप में चाहिए जिस भी साइज में चाहिए आप उस साइज में मिठाई काट सकते हैं और यह मुँ में जाते ही साथ गुल जाती है बहुत ही टेश्टी लगती है मिठाई हम कि आल्रेडी बिस्कीट और दूद पॉटर में शक्कर रहती है इसलिए हमने ज्यादा शक्कर की चाशनी नहीं बनाई और चलिए मिठाई को कट कर लिया है अब मैं आपको दिखाती हूँ देखिए एकदम परफेक्ट बनी है मार्केट जैसी दिख रही है न अब इसे मैं आते ही साथ घुल जाने वाली मिठाई है अगर आपको इस रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लिस कॉमेंट में जरूर बताईएगा थैंक यू